तो स्वागत है आप सभी को Gyapan Academy के इस नए लेटेस्ट वीडियो में। और आज हम लेकर के आए हैं क्लास 12 100 मार्क्स इंग्लिश का नेक्स्ट चैप्टर, जो कि बहुत ही मज़ेदार चैप्टर है। देखिए, इस चैप्टर का नाम है The Earth, बोले तो इसका हिंदी हुआ धरती, ठीक है ना। तो देखिए, आखिर इस चैप्टर का नाम धरती क्यों पड़ा? क्योंकि इस धरती पर बहुत सारे लोग हैं जो खुद को आलसी बना कर रखे हैं। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो उस आलसी के फ़ायदा उठा रहे हैं, मतलब आलसीपन का फ़ायदा उठा रहे हैं। अगर मान लीजिए कोई व्यक्ति आलसीपन है, उसके अंदर आलसी है, ठीक है ना, तो उसको बोला जाएगा कि उसके अंदर आलसीपन है। मतलब बोले तो एक व्यक्ति अगर आलसी है तो उसके बगल वाले उस आलसीपन का फ़ायदा कैसे उठाते हैं। इस धरती पर ऐसे ऐसे लोग हैं जिनके बारे में लेखक के द्वारा जो है ना इस कहानी के अंतर्गत बताया गया है। तो देखिए, The Earth नाम का जो चैप्टर है यह एक स्टोरी है। क्या है? स्टोरी है। मतलब कि अगर आपसे ऑब्जेक्टिव में पूछ दे कि यह एक स्टोरी है कि स्पीच है कि क्या है, तो आप क्या कहेंगे? बोलेंगे कि यह एक स्टोरी है। मतलब एक नंबर तो ऑब्जेक्टिव यहाँ क्लियर हो गया। अब बात करते हैं कि The Earth नाम की जो चैप्टर है इसके राइटर कौन है। तो अगर लेखक की बात करें तो एच ई बेट्स, यानी इसके राइटर हैं। अगर इनके पूरे नाम की बात करें तो हर्बर्ट अर्नेस्ट बेट्स, ये इंग्लैंड के रहने वाले इंसान हैं। अब बात करते हैं इनकी जन्म की, कि इनकी जन्म कब हुई। तो 16 मई 1905 को उनका जन्म हुआ। अगर मृत्यु की बात करें तो 29 जनवरी 1974 का इनकी मृत्यु हो गई। तो फाइनली इस चैप्टर की पूरी व्याख्या की बात करें, यानी full excuse of this chapter, तो इस चैप्टर में इन्होंने ये व्याख्या किया है कि धरती पर कुछ ऐसे ऐसे लोग होते हैं जो खुद को आलसी बना कर रखे हैं और इसी आलसीपन का फ़ायदा बगल वाले उठाते हैं, चाहे उसका बेटा हो या फिर उसकी बेटी हो, चाहे पड़ोसी हो, चाहे पटीदार हो। तो चलिए बिना देर किए इस चैप्टर को पूरे प्रत्येक लाइन को हिंदी में करके समझते हैं। फिर कंसेप्ट जब क्लियर हो जाएगा तो शॉर्ट समरी लिखने का अगर आ जाता है 5 नंबर का तो आप लिख करके आएंगे। So without any late let's go to start.
So finally the earth नाम का चैप्टर बहुत ही मज़ेदार और मोटिवेशन से भरा हुआ यह चैप्टर है। इससे आपको बहुत कुछ सीखने को भी मिलेगा और जब आप इस चैप्टर को पूरे अच्छे ढंग से समझ लेंगे तो इससे रिगार्डिंग जो भी ऑब्जेक्टिव या सब्जेक्टिव क्वेश्चन होगा आपको लिखने में, बनाने में कोई दिक्कत नहीं होगी। देखिए, The Earth का हिंदी हुआ धरती। आखिरकार इस चैप्टर का नाम धरती क्यों पड़ा? तो देखिए, लेखक के द्वारा इस चैप्टर के अंतर्गत उन लोगों के बारे में व्याख्या की गई है जो इस धरती पर बोझ बनकर हैं। मतलब ऐसे लोगों को हम बोझिल ही कह सकते हैं, बोझिल व्यक्ति ही कह सकते हैं। आखिर धरती के भारे ना है, जो खुद को आलसी बनाकर रखे हैं और उसी आलसीपन का फ़ायदा बगल वाला उठाता है। ठीक है, चाहे उनके बेटे क्यों ना हो या फिर उनके पटीदार क्यों ना हो, चाहे उनके पड़ोसी क्यों ना हो, चाहे उनके कितने भी चाहने वाले क्यों ना हो, अगर वो आलसी हैं तो आलसीपन का फ़ायदा अच्छा खासा वो उठा सकते हैं।
तो लेखक के द्वारा लिखी गई इस कहानी के अंदर ऐसे लोगों के बारे में व्याख्या की गई है, इस धरती पर आने वाले ऐसे लोगों के बारे में व्याख्या की गई है जो खुद को आलसी बनाकर रखे हैं या खुद को खुदगर्ज बनाकर रखे हुए हैं। मतलब सेल्फिशनेस का तो हद ही नहीं, लेजीनेस का तो हद ही नहीं। तो चलिए विदाउट एनी लेट प्रत्येक लाइन को हिंदी में करके समझते हैं। This story based on laziness of the parents. तो एक बात क्लियर हो गई कि The Earth नाम का जो चैप्टर है यह एक स्टोरी है। क्या है? यह एक स्टोरी है। अगर आपसे पूछता है कि The Earth नाम का जो चैप्टर है, आपको ऑब्जेक्टिव में पूछ सकता है कि यह एक स्टोरी है कि स्पीच है कि ऐसे है, तो तुरंत जो है ना आप पिक करेंगे कि The Earth नाम का जो चैप्टर है यह एक स्टोरी है। ठीक है, और यह जो कहानी है किस चीज़ पर आधारित है? पेरेंट्स के लेजीनेस पर आधारित है। और तो और, और तो और selfishness of their simple minded son, और इन्हीं माता पिता के, पेरेंट्स मतलब होता है माता पिता, ठीक है ना, जब मदर और फादर को एक साथ नाम लिया जाता है तो उसको पेरेंट्स कहा जाता है, ठीक है ना। तो ये जो कहानी है वो माता पिता के आलसीपन और selfishness of their simple minded son, और इन्हीं माता पिता के जो साधारण दिमाग वाले जो बच्चे हैं उनके स्वार्थ पर आधारित है, ठीक है ना। तो सेल्फिशनेस मतलब होता है स्वार्थ और लेजीनेस मतलब क्या होता है? आलसीपन। तो माता पिता और उनके साधारण दिमाग वाले बच्चे के, ठीक है ना, आलसीपन और स्वार्थ पर आधारित यह एक मज़ेदार कहानी है। तो चलिए इसको देखते हैं। देखिए, The Earth यानी चैप्टर का नाम है धरती, इज ए स्टोरी, यह एक कहानी है, written by an English writer, किसके द्वारा लिखा गया है? एक अंग्रेजी लेखक के द्वारा लिखा गया है, नेमली जिनका नाम है एची बेट्स, एची बेट्स नाम है। तो यहाँ पर एक और भी तो क्वेश्चन का आंसर क्लियर हो गया। क्या हुआ कि The Earth नाम के जो चैप्टर है, who is the writer of the earth, तो आप कहेंगे H E Bates is the writer of earth. और पूछेगा कि The Earth जो है यह एक स्टोरी है कि स्पीच है कि ऐसे है, तो आप कहेंगे कि यह एक स्टोरी है। चलिए यहाँ तक क्लियर हो गई। It shows the story of a man name Johnson, यह जो है ना दिखाता है कहानी, देखिएगा यहाँ से समझने की कोशिश कीजिए, यह कहानी दिखाता है ए मैन, एक व्यक्ति को जिसका नाम है जॉनसन, यानी जॉनसन नामक व्यक्ति के बारे में यह कहानी है। हु इज थ्रोन आउट, जिसको निकाला जाता है ऑफ his house, उसी के घर से, by his own son named Benji, यानी कि जॉनसन नामक व्यक्ति के घर से जॉनसन को ही निकाला जा रहा है, यानी जॉनसन का घर और उसके ही बेटा के द्वारा जॉनसन को उसी के घर से निकाला जाता है, ठीक है ना, उसी के बेस पर ये कहानी है, ठीक है। अब यहाँ आगे देखिए, Benji is a simple minded son. Benji कौन है? जॉनसन का बेटा है। क्या नाम है उसका? बेंजी। तो बेंजी क्या है? एक सिंपल माइंडेड सन है, यानी बोले तो जॉनसन का एक साधारण दिमाग वाला बेटा जिसका नाम है Benji. His parents all the time worry about his wellbeing. उसके जो माता पिता है, किसके? बेंजी के। बेंजी के जो माता पिता है ना, वो हमेशा जो है ना क्या चीज़, अपने बेटे के बारे में अच्छे माने अच्छा तरीका से रहने के लिए या फिर उसको अच्छे संस्कार के लिए हमेशा जो है ना चिंतित रहते हैं। All the time worry about his wellbeing. Wellbeing में सब कुछ आ जाएगा, मतलब उसके रहन सहन या उसके संस्कार या फिर वो अच्छा कैसे करे उसके बारे में हमेशा ये लोग उसके माता पिता जो है ना उसके बारे में चिंतित रहते हैं। He takes him to a doctor who suggest him to help him Benji to start a business. अब देखिए, अब जो उसके माता पिता है ना, ठीक है ना, उसको ले करके जाते हैं किसके पास? डॉक्टर के पास। किसको? बेंजी को लेकर के जाते हैं। समझिएगा इस कहानी को कितना मज़ेदार है। बेंजी को उसके माता पिता डॉक्टर के पास लेकर के जाते हैं ताकि डॉक्टर जो है ना बेंजी को सजेस्ट करे, सलाह दे, क्या चीज़? Start a business of a poultry farming, यानी मुर्गी पालन का कोई बिजनेस स्टार्ट करे बढ़िया से, ठीक है ना। अब देखिए डॉक्टर के सुझाव पर बेंजी वर्क्स हार्ड। डॉक्टर के सुझाव पर बेंजी का दिमाग खुलता है। बेंजी एकदम जो है ना सोचने लगता है कि सच में ये जो पोल्ट्री फार्मिंग का जो बिजनेस है बहुत ही ज़बरदस्त है, और तो और ये तो डॉक्टर के द्वारा समझाया गया ये एक बहुत अच्छा ही थिंकिंग है। तो पोल्ट्री फार्मिंग के बारे में जब डॉक्टर बेंजी को समझाता है तो बेंजी के दिमाग में ये बात खटकती है और वो सोचने के बाद बेंजी वर्क्स हार्ड, बेंजी क्या करता है, बहुत ही कठिन परिश्रम करता है and soon becomes a very rich person, और बहुत ही जल्दी धनी मनी व्यक्ति बन जाता है। किससे? पोल्ट्री फार्मिंग बिजनेस के दौरान, यानी जो मुर्गी पालन का जो बिजनेस करता है उस बिजनेस के दौरान वो बहुत ही जल्दी स्ट्रगल करके वो उस एरिया का, इन द एरिया माने उसी एरिया में वो बहुत ही रिच पर्सन बन जाता है, बहुत ही धनी मनी व्यक्ति बन जाता है, ठीक है ना। आगे देखिएगा, बिकमिंग ए सक्सेसफुल पर्सन, एक सफल व्यक्ति बनने के बाद ही मैरिड ए गर्ल। देखिए होता क्या है ना कि अक्सर इस धरती पर रहने वाले लोग जैसे ही थोड़ी सी कामयाबी क्या मिलती है कि तुरंत जो है ना वो सोचते हैं कि चलो अब एक लाइफ पार्टनर रख लेते हैं, मतलब कि वो बहुत जल्दी शादी करने को प्लानिंग कर लेते हैं, ठीक है ना। उसके बाद से क्या करते हैं, धीरे धीरे फैमिली प्लानिंग करना शुरू कर देते हैं, मतलब अपने बाल बच्चे के बारे में सोचने लगते हैं। मतलब कि ये नहीं सोचते हैं कि थोड़ा मैं अगर सक्सेस हो रहा हूँ तो थोड़ा और सक्सेस हो जाऊँ, दो चार और लोगों को रोज़गार दे दूँ, नहीं। पोल्ट्री फार्मिंग से इन्होंने बहुत ही हार्ड स्ट्रगल करने के दौरान उस एरिया के, ठीक है ना, उस एरिया के बहुत ही रिच पर्सन बन जाते हैं, बहुत ही प्रॉस्पिरस और बोले तो एक धनवान व्यक्ति बन जाते हैं। और बनने के बाद, ठीक है ना, बिकमिंग ए सक्सेसफुल पर्सन, यानी कि सफल व्यक्ति बनने के बाद उनके दिमाग में अब एक बात खटकती है कि अब मैं क्यों ना शादी कर लूँ। तो वो क्या करते हैं बेचारे, ही मैरिड ए गर्ल, ठीक है ना, वो क्या करते हैं, वो शादी करते हैं एक लड़की से, नेमली फ्लोरेंस। अब उस लड़की का नाम क्या रहता है, फ्लोरेंस नाम रहता है। तो एक बात क्लियर हो गई कि लड़की का नाम क्या है, Florence. Against the wishes of his parent. अब ये क्या है, ये माता पिता के खिलाफ। देखिए जो भी लड़का अगर अपने मन से शादी करता है, मतलब कुल मिला जुला करके वो माता पिता के खिलाफ ही करता है। और ये माता पिता के खिलाफ शादी करना ये कहीं ना कहीं से बेकार है, अपमान है, ठीक है। तो अगर आप लोगों को लगता है कि ये अपमान है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो देखिए क्या होता है, जब वो एक सक्सेसफुल व्यक्ति बन जाता है तो शादी करता है किससे, एक लड़की से, ठीक है ना, जिसका नाम फ्लोरेंस रहता है। और वो किसके खिलाफ, कहीं ना कहीं से वो तो अपनी इच्छा पूरा करने के लिए लड़की तो से तो शादी करता ही है, लेकिन वो अपने माता पिता के खिलाफ वो शादी करता है। सिंस द हाउस, उसी घर में, in which they live has been bought by Benji, उसी घर में जिसमें बेंजी और उसके माता पिता रहते थे, बेंजी के द्वारा उसी घर को खरीद लिया जाता है। माने ऐसा बेंजी व्यवहार करता है अपने माता पिता के साथ कि ऐसा लगता है कि जैसे कि उस घर को खरीद लेता है और सच में उस घर को अपने ताकत, अपने पैसों के द्वारा उसे खरीद लेता है। ही कंपेल्स देम, और अपने माता पिता को वो पूरी तरीके से मजबूर करता है to shift their room in which they have slept all their lives. जिस घर में अपने माता पिता के साथ हर रोज़ सोता था, उठता था, बैठता था और चैन की नींद लेता था, साथ में खाना खाता था, उसी घर को ये हड़प लेता है, ठीक है, अपने पैसे, अपने ताकत की बदौलत उस घर को हथिया लेता है और हथियाने के बाद अपने ही माता पिता को मजबूर करके उस घर से निकालने की बात करता है। वन डे, एक दिन, he drives them away from the house too, एक दिन माता पिता को उसी घर से निकाल भी देता है। द फादर एंड मदर, माता और पिता ऑफ जॉनसन, यानी जॉनसन के माता पिता, आर लेफ्ट एलोन, अकेला निकल जाते हैं, वहाँ से विदा ले लेते हैं। On an unfamiliar road to help themselves, एक साधारण रोड पकड़ करके खुद को हेल्प करते हुए निकल जाते हैं। तो बताइए कि ये जो चैप्टर है, इस चैप्टर से आपको क्या सीखने को मिला। अगर अभी तक नहीं समझ में आया तो मैं बता देना चाहता हूँ कि इस चैप्टर में लेखक के द्वारा लिखी गई बातों से यह जानकारी मिलती है कि एक माता पिता जो अपने बेटे के बारे में सोचता है कि मेरा बेटा कितना साधारण दिमाग वाला है, तो क्यों ना मैं किसी डॉक्टर या किसी साइंटिस्ट के पास लेकर के जाऊं ताकि वो कुछ सजेस्ट करेगा तो मेरा बेटा का दिमाग खुलेगा, और जब बेटा जब मेरा बेटा का दिमाग खुलेगा तो कुछ अच्छा करेगा, कुछ संस्कारी बनेगा, कुछ दिमाग वाला बनेगा, एक अच्छा बिजनेस करेगा और इस एरिया का सबसे धनवान और बढ़िया व्यक्ति बनेगा। तो वो बेचारे माता पिता क्या किए, अपने बेटा को डॉक्टर के पास ले जाते हैं और डॉक्टर के पास ले जाने के बाद होता ये है कि डॉक्टर तो अच्छा सलाह देता ही है कि एक काम करो, तुम पोल्ट्री फार्मिंग खोल दो, यानी कि पोल्ट्री फार्मिंग का बिजनेस कर लो, मुर्गी पालन का बिजनेस कर लो। इससे होगा ये कि तुम्हारे पास बहुत ज़्यादा पैसे भी हो जाएंगे और बहुत बढ़िया से तुम्हारा बिजनेस भी चलेगा। सबको अंडे की ज़रूरत होती है, सब लोग अंडा खरीदेगा, सब लोग मुर्गी खरीदेगा, ठीक है। जो मुर्गी अंडा देने लायक नहीं रहेगी उसको बेच देना, ठीक है ना। आज जो अंडा देने वाली होगी उसे अंडा निकलेगा तो अंडा बेचना। इससे तुम्हारा डबल समझो कि तरक्की होगी और कहीं ना कहीं से तुम्हारा बिजनेस रुकेगा भी नहीं। तो इसे जब ये दिमाग में जब आता है ना, उस माता पिता के बेटे बेंजी के दिमाग में जब ये बात आती है तो सच में वो पोल्ट्री फार्मिंग का बिजनेस भी करता है। और अंततः बिजनेस के दौरान जब वो एक रिच पर्सन व्यक्ति बन जाता है, बहुत ही धनवान व्यक्ति बन जाता है, उस बिजनेस के दौरान पैसा वाला बन जाता है, तो वो अपने मन से एक लड़की से शादी भी करता है अपने माता पिता को मजबूर करके, ठीक है ना। और वो तो ऑलरेडी आलसी ही रहते हैं माता पिता, मतलब वो सब काम सोचते हैं कि मेरा बेटा ही करे, मेरा बेटा ही बिजनेसमैन बने, मेरा बेटा ही सब सब जगह जाए, सब कुछ करे, ठीक है ना। माता पिता उतना एक्टिव नहीं रहते हैं। तो देखिएगा, जिस बेटा के माता पिता अगर एक्टिव नहीं रहते अपने बेटा के प्रति तो बेटा बिगड़ जाता है, ठीक है ना। वो बेटा एक दिन अपने ही माता पिता को पंगु बनाकर हैंडीकेप्ट करके उसे उसका फ़ायदा उठाता है। तो मैं ये कहना चाहता हूँ ना कि यहाँ पर बेंजी क्या करता है, अपने स्वार्थ के लिए, अपने ऐशो आराम के लिए अपने ही माता पिता को, जिस घर में वो अपने माता पिता के साथ रहता था, चैन की नींद लेता था, सोता था, उठता था, बैठता था, उसी घर में से अपने माता पिता को बेदखल कर देता है और बोल देता है कि आप लोग कहीं दूसरे जगह चले जाइए, और वो अपने वाइफ को लेकर के आराम से उस घर में दबदबा बना करके रहता है। तो ज़रा सोचिए कि ये चैप्टर माता पिता के लेजीनेस और कहीं ना कहीं से उसके बेटा स्वार्थ पर आधारित है या नहीं है। तो ये चैप्टर से आपको बहुत कुछ सीखने को मिला।
तो उम्मीद करते हैं कि ये चैप्टर बहुत ही अच्छे ढंग से आपको समझ में आया होगा। अगर समझ में आया होगा तो दोस्तों के पास ज़रूर शेयर कीजिएगा, अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, और तो और अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि वीडियो अपलोड होने के बाद सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।